Hello Dosto, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 15 लाख के बजट में आने वाली पांच सबसे अच्छी 7 Seater कारों के बारे में, जिनमें दोस्तों आपको एक अच्छे इंजन के साथ काफी अच्छी माइलेज भी देखने को मिलती है। तो दोस्तों अगर आप अपने लिए कोई अच्छी 7 Seater कार लेना चाहते हो तो फिर आप इस वीडियो को देख लीजिए, क्योंकि दोस्तों 15 लाख के बजट में ये पांच 7 Seater कार सबसे अच्छी हैं। तो चलिए दोस्तों इन सभी कारों के बारे में बात करते हैं डिटेल से। तो मैं संदीप, चलिए बिना किसी देर के वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों वीडियो की शुरुआत करेंगे इस लिस्ट में पांचवें पोजीशन पर रहने वाली महिंद्रा की एसयूवी स्कॉर्पियो एन से। ये कार दोस्तों डीजल और पेट्रोल दोनों ही फ्यूल ऑप्शंस में आती है। इस कार का दोस्तों सबसे सस्ता वेरिएंट है जेड टू पेट्रोल, जिसकी कीमत है तेरह लाख साठ हजार रुपए। इस वाले वेरिएंट के साथ दोस्तों आपको उन्नीस सौ सतानवे सीसी का 4 सिलेंडर टर्बो पेट्रोल इंजन देखने को मिलता है, जो कि 200 बीएचपी की पावर और 370 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। स्कॉर्पियो एन दोस्तों इस इंजन के साथ 10 किलोमीटर पर लीटर तक की माइलेज बड़े ही आराम से निकाल कर दे देती है। और अगर दोस्तों आपको स्कॉर्पियो एन से थोड़ी सी ज़्यादा माइलेज चाहिए तो फिर आप इस कार का जेड टू डीजल वेरिएंट भी ले सकते हो, जिसकी कीमत है 14 लाख रुपए। इस वाले वेरिएंट में आपको इक्कीस सौ चौरासी सीसी का 4 सिलेंडर डीजल इंजन देखने को मिलता है, जो कि 130 बीएचपी की पावर और 300 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। इस वाले वेरिएंट के साथ दोस्तों स्कॉर्पियो एन 15 किलोमीटर पर लीटर तक की माइलेज बड़े ही आराम से निकाल कर दे देती है। और साथ ही आपको 50 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी भी देखने को मिलती है। और साथ ही दोस्तों आपको स्कॉर्पियो एन में काफी अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस भी मिलता है, जो कि एक सौ सतासी एम एम का है। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं अगली 7 Seater कार की, जो कि इस लिस्ट में फोर्थ पोजीशन पर है, वो है महिंद्रा की एसयूवी स्कॉर्पियो क्लासिक। ये कार दोस्तों आपको सिर्फ एक ही फ्यूल ऑप्शन में देखने को मिलती है, जो कि डीजल है। और दोस्तों इस कार का सबसे कम कीमत वाला वेरिएंट है एस वेरिएंट, जिसकी कीमत है तेरह लाख उनसठ हजार रुपए। इस वाले वेरिएंट के साथ दोस्तों आपको स्कॉर्पियो क्लासिक में इक्कीस सौ चौरासी सीसी का 4 सिलेंडर डीजल इंजन देखने को मिलता है, जो कि डीजल पर 130 बीएचपी की पावर और 300 न्यूटन मीटर तक का टॉर्क जनरेट करता है। इस वाले इंजन के साथ दोस्तों स्कॉर्पियो क्लासिक 15 किलोमीटर पर लीटर तक की माइलेज बड़े ही आराम से निकाल कर दे देती है। और साथ ही आपको दोस्तों काफी अच्छी फ्यूल टैंक कैपेसिटी भी मिलती है, जो कि 60 लीटर की है। दोस्तों स्कॉर्पियो क्लासिक का ये वाला वेरिएंट सिर्फ 7 Seater ऑप्शन में ही आता है। अगर आप इस कार को 9 Seater ऑप्शन में लेना चाहते हो तो फिर आपको इस कार का एस नाइन सीटर वेरिएंट लेना चाहिए, जिसकी कीमत है तेरह लाख चौरासी हजार रुपए। और दोस्तों इस एसयूवी में भी आपको काफी अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है, जो कि दो सौ नौ एम एम का है। तो दोस्तों अगर आप चाहो तो 7 Seater के पर्पस के हिसाब से आप इस कार को भी ले सकते हो। तो अब बात करते हैं दोस्तों अगली 7 Seater कार की, जो कि इस लिस्ट में थर्ड पोजीशन पर है, वो है किया की एमयूवी करेंस। ये कार दोस्तों आपको पेट्रोल और डीजल इन दोनों ही फ्यूल ऑप्शंस में देखने को मिल जाती है। दोस्तों करेंस का सबसे लो बजट में आपको प्रीमियम पेट्रोल वेरिएंट लेना चाहिए, जिसकी कीमत है दस लाख पैंतालीस हजार रुपए। करेंस के दोस्तों इस वाले वेरिएंट के साथ आपको चौदह सौ सतानवे सीसी का 4 सिलेंडर पेट्रोल इंजन देखने को मिलता है, जो कि पेट्रोल पर एक सौ तेरह बीएचपी की पावर और एक सौ चवालीस न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। करेंस दोस्तों इस इंजन के साथ 16 किलोमीटर पर लीटर तक की माइलेज बड़े ही आराम से निकाल कर दे देती है। और अगर दोस्तों आप करेंस के साथ भी थोड़ी सी ज्यादा माइलेज चाहते हो तो फिर आपको इस कार का प्रीमियम डीजल आईएमटी वेरिएंट लेना चाहिए, जिसकी कीमत है बारह लाख पैंसठ हजार रुपए। इस वाले वेरिएंट में दोस्तों आपको चौदह सौ तिरानवे सीसी का 4 सिलेंडर डीजल इंजन देखने को मिलता है, जो कि डीजल पर एक सौ चौदह पॉइंट इकतालीस बीएचपी की पावर और 250 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है।
दोस्तों इस वेरिएंट के साथ करेंस 21.6 किलोमीटर पर लीटर तक की माइलेज बड़े ही आराम से दे देती है और साथ ही आपको 45 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी भी मिल जाती है। और रही बात इस कार के ग्राउंड क्लियरेंस की, तो वो भी आपको काफ़ी अच्छा मिलता है जो कि एक सौ पचानवे एम का है। तो दोस्तों अगर आप चाहो तो इस कार को भी 7 Seater के पर्पज से ले सकते हो। तो दोस्तों अब बात करें अगली 7 Seater की जो कि इस लिस्ट में सेकंड पोजीशन पर है, वो है दोस्तों महिंद्रा की एसयूवी बोलेरो। ये कार दोस्तों आपको सिर्फ डीजल वेरिएंट में ही देखने को मिलती है। और दोस्तों बोलेरो का सबसे कम कीमत वाला वेरिएंट है बी फोर, जिसकी कीमत है नौ लाख नब्बे हजार रुपए। बोलेरो के दोस्तों इस वाले वेरिएंट में आपको चौदह सौ तिरानवे सीसी का 3 सिलेंडर डीजल इंजन देखने को मिलता है, जो कि चौहत्तर पॉइंट छियानवे बी एच पी की पावर और 210 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। बात करें इसकी माइलेज की तो काफ़ी अच्छा माइलेज मिलता है आपको इस वाले इंजन से, जो कि 16 किलोमीटर पर लीटर तक का है। और साथ ही आपको दोस्तों काफ़ी अच्छी फ्यूल टैंक कैपेसिटी भी मिल जाती है, जो कि 60 लीटर की है। और इसी के साथ दोस्तों बोलेरो में आपको एक सौ अस्सी एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस भी मिल जाता है। और दोस्तों इस कार को ट्रैफिक में चलाने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है, क्योंकि दोस्तों इस कार की सीटिंग पोजीशन काफ़ी अच्छी है, जिसकी वजह से इस कार का जो फ्रंट वाला बॉनेट है वो क्लियर तरीके से पूरा दिखता है। तो दोस्तों अगर आप चाहो तो 7 Seater के पर्पज से इस कार को भी खरीद सकते हो। अब बात करते हैं दोस्तों उस 7 Seater की जो कि इस लिस्ट में फर्स्ट पोजीशन पर है, वो है दोस्तों मारुति सुजुकी की एमयूवी अर्टिगा। दोस्तों ये कार आपको पेट्रोल और सीएनजी दोनों ही फ्यूल ऑप्शंस में देखने को मिल जाती है। दोस्तों अर्टिगा का सबसे कम बजट वाला वेरिएंट है L X I optional petrol, इसकी कीमत है आठ लाख उनहत्तर हजार रुपए। अर्टिगा के दोस्तों इस वाले वेरिएंट में आपको चौदह सौ बासठ सीसी का 4 cylinder naturally aspirated petrol engine देखने को मिलता है, जो कि पेट्रोल पर एक सौ एक पॉइंट चौंसठ बी एच पी की पावर और एक सौ छत्तीस पॉइंट आठ न्यूटन मीटर तक का टॉर्क जनरेट करता है। अर्टिगा दोस्तों इस इंजन के साथ बीस पॉइंट इक्यावन किलोमीटर पर लीटर तक की माइलेज बड़े ही आराम से निकाल कर दे देती है। और अगर दोस्तों आपको अर्टिगा से थोड़ी सी ज़्यादा माइलेज चाहिए तो फिर आप इस कार का B X I optional C N G variant ले सकते हो, जिसकी कीमत है दस लाख अठहत्तर हजार रुपये। अर्टिगा के दोस्तों इस वाले वेरिएंट में आपको चौदह सौ बासठ सीसी का 4 सिलेंडर पेट्रोल इंजन देखने को मिलता है, जो कि सीएनजी पर छियासी पॉइंट तिरसठ बी एच पी की पावर और एक सौ इक्कीस पॉइंट पाँच न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है। अर्टिगा दोस्तों इस इंजन के साथ छब्बीस पॉइंट ग्यारह किलोमीटर पर के तक की माइलेज बड़े ही आराम से निकाल कर दे देती है। और दोस्तों बात करें अर्टिगा के ग्राउंड क्लियरेंस की तो वो भी आपको काफी अच्छा मिलता है, जो कि एक सौ अस्सी एम एम का है। तो दोस्तों अगर आप चाहो तो 7 Seater के पर्पज से ये कार भी आप ले सकते हो। तो दोस्तों ये है वो पांच 7 Seater कार जो कि आपको 15 लाख रुपए के बजट में देखने को मिल जाती हैं। तो दोस्तों आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि आपको इन पांच 7 Seater कारों में से कौन सी कार पसंद आई जिसे आप लेना चाहोगे। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर लेना। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको कर लीजिए। जल्दी मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।